हेलो दोस्तों, THE STUDY WITH ASK में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आप हमारी इस चैनल पे THE STUDY WITH ASK में THE STUDY WITH ASK channel जो हमारा, आप इस चैनल पे तमाम एग्जामिनेशन जो वन डे एग्जाम्स होते हैं उनके सभी क्लासेज मुफ्त में प्राप्त करते हैं। जैसे जीएस की क्लासेज हो गई, जीके की क्लासेज हो गई। इसके अलावा हम यहाँ पे डेली Current Affairs का वीडियो डालते हैं। आप लोग डेली Current Affairs का पढ़ के एग्जाम अच्छे से क्वालिफाई कर सकते हैं। इसके अलावा अब आप लोगों की क्लासेज मैथ से चलेंगी। देखिए, मैथ के जो हमारे सबसे बेस्ट टीचर हैं उनको हमने आपके लिए लगा दिया है, आप उनसे पढ़ाई करिए। दोस्तों, मैथ के लिए आप सबको देखिए, सब क्या करते हैं कि जो पढ़ाई करते हैं मैथ जो सबसे इजी चैप्टर होता है शुरू में पढ़ाएँगे, उसके बाद टफ चैप्टर छोड़ के चले जाते हैं। हम आप सबको सबसे टफ चैप्टर से ही शुरुआत करते हैं और सबको सबको आराम से समझ में आएगा। तो हमारा चैप्टर कौन सा है? Work and time. Work and time कौन सा चैप्टर है दोस्तों? वर्क एंड टाइम। ठीक, अब इसको हिंदी में क्या बोला जाता है? कार्य और समय। क्या? कार्य और समय। देखिए, दो चीज़ें जुड़ी हैं इसमें, कार्य जुड़ा है और समय जुड़ा है। अर्थात अब हमें कार्य और समय के सापेक्ष चीज़ें देखनी है। किसी चीज़ में हमें कार्य निकालना होगा, कोई कार्य कितना करेगा। किसी चीज़ में हमें ये देखना होगा कोई कितने समय में कितना कार्य करेगा। बस ये कार्य और समय का जो चैप्टर है, ये समय और कार्य क्षमता के बीच में ही इर्द गिर्द इसके घूमते रहेगा। ठीक, जैसे दोस्तों अगर हम देख लेते हैं किसी को अगर मजदूरी, जैसे आपको मजदूरी, किसी को मजदूरी कैसे दी जाती है? क्या उसके शारीरिक हिसाब से या टाइमिंग के हिसाब से? नहीं, मजदूरी किसी को दी जाती है तो उसके किसके आधार पे? कार्य क्षमता के आधार पे। ठीक, किसी को कार्य क्षमता के आधार पे ही मजदूरी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप ले लीजिए, कोई व्यक्ति एक दिन में दो घर बना देता है, ठीक, और कोई एक व्यक्ति है जो एक दिन में एक घर बना पाता है। तो इसका मतलब ये है कि इसको अगर दो सौ रुपये मजदूरी मिलेगी तो इसको कितना रुपया मिलेगा? सौ रुपया। क्यों? क्योंकि इसकी कार्य क्षमता सिर्फ एक घर बनाने की है, जबकि इसकी कार्य क्षमता दो घर बनाने की है। तो इसको ज़्यादा मजदूरी मिलेगी जबकि इसको कम मजदूरी मिलेगी। इसी तरह दोस्तों अब हम वर्क एंड टाइम का कुछ चीज़ें देख लेते हैं कि कैसे होता है। देखिए दोस्तों, हम आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाते हैं, फिर आपको ईजिली समझ में आएगा। जैसे सबसे आसान क्वेश्चन होता है, मान लीजिए एक किसी कार्य को, ठीक, एक किसी कार्य को हम आपको सीट देंगे, आप उससे सॉल्व करिएगा। पहले आप लोग समझ लीजिए, ए किसी कार्य को कितने दिन में, मान लीजिए कोई काम है वो दस दिन में कर लेता है, कितने दिन में कर लेता है? दस दिन में। अच्छा, इसी कार्य को मान लीजिए बी है, बी उसी कार्य को, जो कार्य है उसी कार्य को करने के लिए कितना दिन ले लेता है? उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर देता है। कितने दिन में करता है? पंद्रह दिन में। अब इसमें क्वेश्चन सबसे पहले इजी वाला ये बनता है कि ये दोनों अगर मिल के कार्य करें, कौन? ए और बी मिलकर, ठीक, मिलकर कार्य कितना दिन में करेंगे, मिलकर कार्य कितना दिन में करेंगे, कार्य कितने दिन में करेंगे, ठीक, कितने दिन में करेंगे। अब ये हमसे क्वेश्चन पूछ लिया है, तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे, अब देखिए इन सब का सबसे पहले हम एक आप लोगों को इजी तरीका बताएंगे, आप लोग उससे समझिए। अब सबकी कार्य क्षमता निकालने की टेक्निक आपको बताएंगे। आप अगर कार्य क्षमता निकालना सीख जाएंगे तो आगे जितने भी टाइप क्वेश्चन है उसी बेस पे सब क्वेश्चन हम इजीली सॉल्व कर लेंगे और 10 सेकंड के विद इन 10 सेकंड आपका आंसर आएगा। जैसे हमने ये क्वेश्चन लिया, अब हम थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। देखिए अब ये हमने क्वेश्चन लिया, देखिए यहाँ रख लिए, ये किसी कार्य को कितने दिन में करता है? 10 दिन में, और बी उसी कार्य को कितने दिन में करता है? 15 दिन में, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम ले लेंगे। ये हमारा जो एलसीएम कितना होगा? 30। ये हमारा कुल कार्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुल कार्य। कितना हो गया कुल कार्य हमारा? 30 हो गया, ठीक। अब देखिए इधर हम अगर इसके एलसीएम में 10 से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? 3 बार, और इसके एलसीएम में भाग देंगे तो 2 बार जाएगा। तो ये दोनों, इन दोनों की क्या हो गई? कार्य क्षमता। क्या हो गया? कार्य क्षमता। अब ये देखिए, अब मान लीजिए हमने कुल काम 30 दिन माना है, तो ये 30 काम 10 दिन में कर रहा है, इसका मतलब एक दिन में कितना कार्य करेगा? 3 कार्य, यही ना। और ये एक दिन में कितना कार्य करेगा? 2 कार्य करेगा, यही तो। अब ये जो 3 काम कर रहा है, ये 2 कार्य कर रहा है, तो इसकी कार्य क्षमता हो गई। अब हम क्या करते हैं, अगर हमें निकालना हो कि ये 30 काम ये लोग मिल के कितने दिन में करेंगे, ये हमको निकालना है, तो अच्छा ये दोनों अगर मिल के एक दिन कार्य करें तो कितना कार्य करेंगे? तीन प्लस दो, सॉरी एक सेकंड, पाँच लिखा गया, कितना कार्य करेंगे? तीन प्लस दो अर्थात पाँच कार्य करेंगे। पाँच कार्य, पाँच कार्य कितने दिन में करेंगे? एक दिन में, ठीक। अब हमें तीस कार्य करना है, तो तीस में अगर हम पाँच से भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा? छः, अर्थात वो लोग छः दिन में दोनों लोग मिल के कार्य को समाप्त कर देंगे। आप लोगों को अच्छे समझ में आया होगा। चलिए इसी तरह हम एक क्वेश्चन और लेते हैं, दो की बजाय तीन लोगों को लेते हैं, जैसे हमने ले लिया क्वेश्चन सेकंड ले लिए इसी टाइप का। क्या किया हमने, मान लिया एक किसी कार्य को हम डायरेक्ट लिखते हैं, ठीक। हम अब क्वेश्चन समझाने के लिए आप तक अब तक लिखते थे, अब हम आपको डायरेक्ट लिख के दिखा रहे हैं।
ए किसी कार्य को कितने दिन में करता है, मान लीजिए बीस दिन में। कितने दिन में? बीस दिन में। और बी उसी कार्य को कितने दिन में करता है, मान लीजिए पंद्रह दिन में। और कोई सी है उसी कार्य को दस दिन में करता है। कितने दिन में करता है? दस दिन में करता है। अब दोस्तों देखिए, अब हम सबसे पहले क्या करते हैं, इन सब का एलसीएम लेते हैं। एलसीएम लेंगे तो वही हम कार्य मान लेंगे, मान लीजिए साठ आ गया। अब ये क्या हो गया, हमारा कुल कार्य हो गया। क्या हो गया? कुल कार्य हो गया, साठ कार्य हो गया। अब हम इनकी कार्य क्षमता निकालेंगे। अगर साठ कार्य है ये बीस दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना कार्य क्षमता है इसकी? तीन। और इसकी कितनी कार्य क्षमता है? चार। और इसकी कार्य क्षमता कितनी है? छः। अब अगर आपको मान लीजिए कार्य क्षमता बताना हो तो सबसे ज़्यादा कार्य क्षमता किसकी है? क्योंकि वो साठ कार्य सी दस दिन में कर रहा है तो उसकी कार्य क्षमता से अधिक है, छः कार्य कर रहा है। अब अगर हम इसी में बोल दें कि तीनों मिल के इस कार्य को कितने दिन में ख़त्म करेंगे, तो दोस्तों एक दिन में तीनों कार्य कितना करेंगे, एक दिन का कार्य कितना होगा, ये हम लिखने की जरूरत नहीं है, बस समझाने के लिए हम लिख लें। एक दिन का कार्य अगर तीनों का मिला लें तो तीन प्लस चार प्लस छः अर्थात तेरह कार्य एक दिन में करेंगे। अब हमें कार्य कितना करना है, साठ करना है, तेरह एक दिन में हो रहा है तो हम कर लेंगे, चार बार जाएगा आठ बटे तेरह, चार साई आठ बटे तेरह दिन में तीनों कौन, A plus B plus C मिलके इस कार्य को समाप्त कर देंगे। ठीक, आप सबको समझ में आया? चलिए आप सबको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम जो है आगे का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आगे देखिए, अच्छा एक बात बताइए, अगर हम आपको मजदूरी की बात करें कि मजदूरी कैसे इन लोगों को मिलेगी, कोई कितना मजदूरी पाएगा, तो वो आप कैसे निकालेंगे? देखिए जब मजदूरी की बात आएगी तो मजदूरी जो होगा, मान लीजिए ये एक दिन में तीन कार्य करता है, एक दिन में चार कार्य करता है, एक एक दिन में छह कार्य करता है, तो इनकी जो मजदूरी बटेगी उसकी आधार पर बटेगी, उनकी मजदूरी जो है इनकी कार्य क्षमता के आधार पर बटेगी। ठीक, अच्छा अब हम लोग आगे देख लेते हैं, जैसे एक क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए क्वेश्चन है हमारा, वो तो आपको सबको समझ में आया होगा। अब ये चीज़ें हम आपको समझाते हैं। मान लीजिए एक राम है, ठीक, श्याम है, और एक हमारा मोहन है, मोहन, ये तीन नाम हो गया। मान लीजिए एक इसी कार्य को बीस दिन में कर रहा है, ये कितने दिन में कर रहा है, पच्चीस दिन में कर रहा है, और ये कितने दिन में कर रहा है, ये बीस दिन में, ये पच्चीस दिन में कर रहा है, और ये मान लीजिए पचास दिन में कर रहा है। कितने दिन में कर रहा है, पचास दिन में। अब हमें इन लोगों को मजदूरी कुछ मिल रही है, ठीक, अब मजदूरी मिल रही है तो हमें वही चीज़ें देखना है।
अब मान लीजिए इन सबको कुल मजदूरी तैंतीस हजार रुपये मिल गया। कितना? तैंतीस हजार रुपये कुल मजदूरी। कितनी कुल मजदूरी है? अब सब लोग समान कार्य कर रहे हैं समान दिन, तो हमें निकालना है कि ये लोग कितना कितना मजदूरी पाएंगे। अब हमें कैसे निकालेंगे? तो हमने निकाल लिया इनका एलसीएम, इनका एलसीएम मान लीजिए सौ हो गया, ठीक। तो ये कितना हुआ, इसकी कार्य क्षमता पाँच हो गई, तो इसकी कार्य क्षमता चार है और इसकी कार्य क्षमता दो है, तो इसी के अनुपात में इनको पैसा बढ़ जाएगा। अब इसके अनुपात में पैसा बटेगा तो पाँच अनुपाते चार अनुपाते दो। तो अब अगर जिसका पैसा चाहिए पाँच को मान लीजिए शाम का पैसा पाँच बट्टे ग्यारह गुणे तैंतीस हज़ार, ठीक, तो तीन पचे पंद्रह हज़ार रुपये इनका हो गया। इसी तरह अब तीन का गुणा सब में कर देंगे और अगर दूसरे का चाहिए तो बारह हज़ार हो जाएगा। कितना? बारह हज़ार। और अगर इसका करेंगे तो छः हज़ार रुपये हो जाएगा, ठीक। ये इन लोगों की मजदूरी बढ़ गई। अब इसी तरह एक क्वेश्चन आता है, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए अब हम लोग अगले टाइप का क्वेश्चन करते हैं। देखिए एक क्वेश्चन ऐसा आता है कि कुछ, तो दोस्तों हमने अभी तक ये पढ़ा कि ए और बी या सी ऐसे जितने भी कार्य करने वाले हैं उनकी अलग-अलग कार्य करने की क्षमता दी गई है। तो हम क्या करते हैं, उन सबको एक साथ कार्य करा के देख लेते हैं कि कितने दिन में वो एक साथ कार्य करते हैं, ठीक। ये चीज़ें हमने देख ली। और इसके अलावा हमने देख लिया कि अगर मान लीजिए ए बी सी ये लोग अलग-अलग कार्य क्षमता से कार्य कर रहे हैं, तो मान लीजिए इनकी क्षमता अगर अलग-अलग है तो इनकी मजदूरी कैसे मिलती है, ये चीज़ें हमने देख ली। अब हम लोग अगला देखते हैं, मजदूरी और कार्य क्षमता के आधार पे हमने क्वेश्चन देख लिया। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि कोई कितने दिन कार्य करके कार्य छोड़ दे रहा है, ये चीज़ देखिए हम ये सब आप लोगों को पहले शार्ट में सब चीज़ें बता दे रहे हैं। इसके बाद जो है विथ क्वेश्चन हम आपको कम से कम पंद्रह क्वेश्चन लेके आएंगे, उन सब का डिटेल बताएंगे। एक एक क्वेश्चन हर एक टाइप का होगा, फिर आप लोगों को इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक। तो अब देखिए एक क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सबसे पहले कार्य छोड़ने वाला होता है, जैसे क्या कार्य छोड़ने वाला होता है, मान लीजिए ए है, ठीक, ए किसी काम को दस दिन में, बी पंद्रह दिन में करता है, ये हो गया। और कह रहा है कि ये दोनों साथ साथ कार्य शुरू कर दें, ठीक। अगर ये दे दिया साथ साथ कार्य की शुरुआत करते हैं, कार्य की शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं तथा ए कार्य छोड़कर चला जाता है, ए कार्य छोड़कर तथा यहाँ लिख लीजिए दो दिन बाद, दो दिन बाद, ठीक, ये कार्य छोड़कर चला जाता है। अब, अब दो क्वेश्चन इसमें बन सकता है। एक क्वेश्चन क्या बन सकता है, शेष कार्य जो है, शेष कार्य, शेष कार्य बी अकेले, अकेले कितने दिन में पूरा करेगा, कितना दिन लेगा, ठीक। या तो एक क्वेश्चन ये बनेगा कि जो कुल कार्य है ए बी मिलाकर और बी अकेले भी, तो कुल कार्य जो है वो कितने दिन में, कुल कार्य जो है कितने दिन में पूरा हुआ, ठीक, दिन में पूरा हुआ। ये दो क्वेश्चन बन सकता है। अब इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग इस क्वेश्चन का सबसे पहले आप कार्य निकाल लीजिए कि कितना कार्य है। तो इसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले मान लीजिए ए है, ये बी है, ठीक, ए और बी है। ए जो है किसी कार्य को 10 दिन में कर लेता है और बी 15 दिन में, ये दिया है। अब हम क्या करते हैं, इनका एलसीएम लेते हैं जिससे हमारा कुल कार्य आ जाए। और अगर 30 कुल कार्य है, ये 10 दिन में करता है, तो इसका मतलब ये एक दिन में 3 कार्य करेगा, एक दिन में 2 कार्य करेगा। तो ये इनकी क्या हो गई, कार्य क्षमता हो गई। अब इसके बाद हमारा जो है, जब इनकी कार्य क्षमता आ गई और ये 30 कुल कार्य आ गया, ठीक। अब हम लोग कार्य का देखते हैं कि कार्य आए कि 2 दिन तक साथ, 2 दिन जो है सात कार्य किए। अब जब 2 दिन साथ कार्य कर रहे हैं तो उसका हम कैसे निकालेंगे, जब 2 दिन, अब अगर मान लीजिए एक दिन का 3 दिन कार्य ये करता है, ये 3 कार्य करता है एक दिन में, सॉरी एक मिनट, ये 3 कार्य करता है एक दिन में और ये एक दिन में 2 कार्य करता है। तो अब दोनों अगर एक साथ काम करें तो एक दिन में कितना कार्य करेंगे, 5 कार्य, जबकि तब 2 दिन में कितना कार्य करेंगे, 10 कार्य। इसका मतलब ये लोग 2 दिन साथ करके 10 कार्य करके चले गए। अब शेष कार्य कितना बचा, शेष, शेष बच गया हमारा 20। अब आएगा कौन, अकेले बी आ रहा है, बी कितने दिन में करेगा, तो बी जो है 20 एक दिन में 2 कार्य करता है, तो कितना दिन ले लेगा वो 20 कार्य करने में, 10 दिन। अब हमारे दोनों क्वेश्चन का आंसर मिल गया। अगर हम इसी में क्वेश्चन का आंसर लिखें तो हमारे क्वेश्चन का आंसर क्या है, बी अकेले कितने दिन में कार्य करेगा, तो इसका आंसर हमारा मिल गया 10, ठीक। और अगर पूछ लिया कुल कितना दिन में कार्य समाप्त हुआ, 10 प्लस 2 अर्थात 12 दिन में, ठीक। ये हमारा क्वेश्चन हो गया। अब देखिए कभी-कभी क्वेश्चन इसी तरह एक और पूछ लेता है कि कार्य खत्म होने के इतने दिन पहले चला गया, तो उस टाइप का क्वेश्चन भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। अब सबसे पहले एक चीज़ आप लोग देखिए, मान लीजिए 3 लोग हैं, ए है, बी है, सी है, ठीक। ए 20 दिन, बी 30 दिन, सी 40 दिन।
दिन में कार्य करते हैं, ठीक। अब ये जो हो गया हमारा, ये ए बीस दिन में, बी तीस दिन में, सी चालीस दिन में कार्य करता है। अब हम लोग देख लेते हैं कि ये तीनों एक साथ, अब क्वेश्चन पहले लिख लेते हैं, ठीक। क्वेश्चन क्या है, ए बीस दिन में किसी कार्य को बी तीस दिन में, सी चालीस दिन में करते हैं। तीनों, तीनों एक साथ, एक साथ कार्य की शुरुआत करते हैं, कार्य की शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं। ए कार्य शुरू होने के, होने के दस, सॉरी दस नहीं, गलती लिख दिए, दो दिन बाद, दो दिन बाद तथा सी कार्य समाप्त, समाप्त होने के, होने के तीन दिन पहले। ये अभी इसको छोड़िए, ये थोड़ा सा इसके अगले वाले क्वेश्चन में समझाएंगे आपको, पहले एक इजी वाला समझा देते हैं। तथा सी तीन दिन बाद, तीन दिन बाद कार्य छोड़ देते हैं, कार्य छोड़ देता है। तो बताइए, तो बताइए क्वेश्चन मार्क। अब इसमें क्या क्या करना है, इसमें भी वही क्वेश्चन बनेगा। पहला क्वेश्चन बनेगा कुल कार्य, कुल कार्य कितने दिन में हुआ, और एक क्वेश्चन बनेगा बी अकेले कितने दिन में, कितने दिन में, दिन में कार्य किया, ठीक। ये दो क्वेश्चन बनेगा। अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन। आप लोगों को I hope याद होता होगा, उस वजह से हम आगे सॉल्व करें। देखिए क्या कहा है पहले, ए बीस तीस चालीस, ए कितने दिन में करता है, बीस दिन में। बी कितने दिन में करता है, तीस दिन में। सी कितने दिन में करता है, चालीस दिन में, ठीक। अब हमको ये कह रहा है कि ये लोग कार्य की शुरुआत करते हैं एक साथ, तो पहले हम कार्य निकाल लेते हैं, कुल कितना कार्य है। तो इनका एलसीएम अगर लेते हैं तो 120 आता है, मतलब 120 कार्य। तो कार्य क्षमता अगर निकालेंगे तो इसकी कार्य क्षमता छः है, इसकी कार्य क्षमता चार है और इसकी कार्य क्षमता तीन है, ठीक। अब ये चीज़ें हमने निकाल ली।
अब कह रहा तीनों एक साथ कार्य की शुरुआत करते हैं, दो दिन तक साथ एक साथ कार्य करते हैं, पहले दो दिन तक, दो दिन तक तो कोई नहीं छोड़ा, तो दो दिन तक कितना कार्य करेंगे, तो एक दिन में तेरह कार्य कर रहे हैं तो दो दिन में तेरह गुणे छब दो अर्थात छब्बीस कार्य खत्म कर लिए ये लोग। इसके बाद क्या कह रहा है देखिए, इसके बाद कह रहा है दो दिन बाद ए तथा सी तीन दिन बाद छोड़ देता है, इसका मतलब अगले एक दिन बी भी सी के साथ आएगा, ठीक, सी बी सी दोनों आएंगे, तो अगले एक दिन मतलब दो दिन तक, तीसरे दिन, तीसरे दिन कितना काम खत्म होगा, तीसरे दिन, तीसरे दिन कौन कौन आएगा, चार प्लस तीन, बी और सी आएंगे ना, ये कार्य छोड़ दिया है तो बीस चार तीन सात, तो सात गुणे एक, एक ही दिन तो कार्य कर रहे हैं, सात हो गया। अब टोटल कार्य कितना, छब्बीस प्लस सात कितना हो गया, तैंतीस, तैंतीस कार्य समाप्त हुआ। अब हमारा शेष कार्य कितना बचा है, शेष कार्य हमारा बचा है, शेष कार्य, शेष कार्य देखिए ये हम लिख रहे हैं तो टाइम लग रहा है, बाकी आप लोग सॉल्व करेंगे तो एकदम इजीली एक सौ बीस माइनस तैंतीस, अब ये इधर गया तो सत्तासी, कितना कार्य बचा शेष, सत्तासी कार्य। अब इसको बी को अकेले करना है तो बी कितना करेगा, एक दिन में चार कार्य करता है तो सत्तासी कार्य करने में कितना समय लेगा, तो सत्तासी बटे चार, चार दूनी आठ, चार एक कम चार और तीन बटे चार दिन में कार्य कर देगा। ये बी अकेले, बी अकेले कर रहा, ठीक, ये बी अकेले इतना कार्य कर रहा। अब हमको क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है टोटल काम कितने दिन में, तीन दिन तो पहले सात था तो ये इक्कीस, तो अगर हम कुल कार्य का आंसर दें कि कुल कार्य कितने दिन में हुआ तो इक्कीस सही तीन बटे चार प्लस तीन, तो कितना होगा टोटल, चौबीस सही तीन बटे चार। और हम पूछें बी अकेले कितने दिन कार्य किया तो उसका आंसर आपको ये मिल ही गया। और बी और सी कितने दिन कार्य किए थे, एक दिन कार्य किए थे, ये क्वेश्चन आपका हो गया। और दोस्तों अब हम लोग कार्य खत्म होने के पहले अगर कोई कार्य छोड़ देता तो देख लेते हैं, जैसे मान लीजिए देख लेते हैं ए तथा बी, ए तथा बी, ठीक, किसी कार्य को दस दिन और पंद्रह दिन, कितना, दस दिन और पंद्रह दिन करते हैं, कार्य दोनों साथ साथ प्रारंभ करते हैं, ठीक, दोनों साथ साथ प्रारंभ करते हैं, ठीक, प्रारंभ करते हैं। अब ये क्या होगा, अब इसके आगे जो है इसमें दे रहा आप क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट दे, कार्य समाप्त होने के, समाप्त होने के दो दिन पहले, दो दिन पहले ए कार्य छोड़ देता है, ए कार्य छोड़ देता है, छोड़ देता है। अब ये चीज़ें हमको ध्यान देनी है। <clears throat> क्या ध्यान देना है कि कार्य समाप्त होने के दो दिन पहले एक कार्य छोड़ देता है। इसका मतलब है जब कार्य जितने दिन में समाप्त होगा वो जो है ये दोनों लोग उस कार्य को बी अकेले उतने दिन कार्य करेगा। ठीक, ये चीज़ें हमें देखनी है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले देख लेते हैं। अब मान लीजिए ए और बी, ए किसी काम को दस दिन में, बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है। तो पहले कुल काम हमने निकाल लिया, तीस हो गया। कार्य क्षमता अब हमको निकालना इतना कठिन नहीं रह गया, निकाल लिए। अब कह रहा है कि कार्य समाप्त होने के दो दिन पहले एक छोड़ देता है। इसका मतलब ये है कि जब कार्य समाप्त होगा दो दिन पहले ये छोड़ता है, इसका मतलब दो दिन कार्य भी अकेले करेगा। तो अंतिम दो दिन, तो अंतिम दो दिन जो है, दो दिन अकेले भी करेगा, यही तो अकेले बी करता है, बी अकेले कार्य करेगा, ठीक कार्य करेगा। अब जब बी अकेले कार्य करेगा तो कितना कार्य करेगा, तो बी अकेले एक दिन में दो कार्य करता है तो मतलब चार कार्य करेगा कि नहीं, चार कार्य। यही तो, यही तो होगा भाई। अगर मान लीजिए यही चीज़ें हम दो दिन की बजाय हम क्या कर देते हैं, पाँच दिन, कितना, पाँच दिन कर देते हैं, क्या, पाँच दिन, ठीक, जिससे हमारा थोड़ा सा कैलकुलेशन इजी हो जाए। अभी आप लोगों को समझा रहे हैं, इसके बाद हम क्वेश्चन अच्छा अच्छा लेंगे। अब देखिए अंतिम पाँच दिन, पाँच दिन बी अकेले कार्य करेगा तो कितना कार्य कर लेगा वो, दस कार्य। अब हमारा शेष कार्य कितना है, बीस कार्य, दस कार्य हो गया ना। तो अब शेष कार्य कितना बचा है जो शुरू में ये लोग साथ करेंगे, शेष कार्य, शेष कार्य जो शुरुआत में ये दोनों, जो शुरुआत में, शुरुआत में ये दोनों साथ करेंगे, ये दोनों साथ में करेंगे, दोनों साथ करेंगे, कितना कार्य करेंगे, कितना करेंगे, तो बीस कार्य है। अब साथ में पाँच एक दिन में कार्य करते हैं तो चार दिन, तो चार दिन तक कार्य करेंगे। अगर हम इसी में पूछ लें कि कुल कार्य कितने दिन में समाप्त हुआ, तो कुल कार्य तो बी पाँच दिन करता ही है, प्लस चार दिन साथ में कर रहा है, तो टोटल कुल कार्य कितना टाइम लगेगा, नौ दिन। ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, ये क्वेश्चन हो गया। अब दोस्तों बाकी जो क्वेश्चंस हैं उसका हमें आपको समझाना पड़ेगा कि कैसे कौन सा क्वेश्चन किस टाइप का है, किसमें क्या पूछा जाता है, जैसे कुछ महिलाएं कुछ बच्चे कितने दिन में कार्य करते हैं, तो ये हमको क्वेश्चन लिख के समझाना उतना अच्छा नहीं है जितना हम आप लोगों को विथ क्वेश्चन समझाएं। क्वेश्चन लेके आएंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, आपको समझाएंगे, आप लोग उसको देखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारी क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। ये चैनल आपका ही है, आप लोग इसको बढ़ाइए जिससे हम और अच्छे अच्छे कंटेंट आपको दे सकें। और आने वाले भविष्य में अगर अच्छा हुआ और हमने अच्छा बोर्ड लगा लिया तो आप सबको मैथ की सभी कक्षाएं, जितनी भी कक्षाएं मैथ की, कम से कम हमारा चैनल चलने के दो वर्ष तक, दो वर्ष तक आप सबको फ्री कंटेंट दिया जाएगा, कभी भी पैसा नहीं लिया जाएगा। देखिए हम।